आप सुन रहे हैं किसान तक पॉड़कास्ट गुड़ की डली हर सुभा एक मीठी बाद नमस्कार मैं हूँ संदर्शिका आज की मीठी बाद जुड़ी है मिठी की सेहत से मिठी की घट्टी उर्वराशक्ति को लेकर किसान भी परिशान है खेतों में बढ़ रहे रासाइनिक उर्वराख के इस्तमार के चलते मिठी की सेहत पर बुरा असर पड़ रहा है वहीं अब योगी सरकार ने भी किसानों के खेतों में मिठी की उर्वराशक्ति की जाँच के लिए अभियान शुरू किया है किसान के खेतों में कितनी जान है या उन में किस पोशक तत्व की कमी है इसका पता लगाने के लिए हर जिले में मृदा परिक्षन कराया जा रहा है मिट्टी की सेहत की जाज का पता चलने से किसान जरूरी पोशक तत्व की कमी को दूर कर पाएंगे खास बात ये है कि किसानों को ये सुविधा निशुल्क उपलब्ध कराई जा रही है मिट्टी की जाच के बाद मिट्टी की सेहत का पूरा व्योरा किसानों को दिया जाएगा प्रदेश के हर जिलों में किसानों के बीच मिट्टी जाँच को लेकर जागरुकता भी फैलाई जा रही है उत्रप्तेश सरकार की कृश्य विभाग के द्वारा किसानों के खेत की सेहत को जाँचने का भियान सबी जिलों में शुरू किया गया सरकार की ओर से किसानों को ये सुविधा पूरी तरही के से निशुलक दी जा रही है अमेटी जिले में 13,000 म्रदा परिक्षन का लक्षे तै किया है प्रतेक ब्लॉक के 10 गाउं को चयन करके 1000 म्रदा परिक्षन के लिए नमूना लिया जाएगा इसी तरह सभी जिलो में लक्षे निर्धारित किये गए है हर गाउं के 100 किसान इसके लिए चुने जाएंगे मिट्टी की जाँच के बाद किसानों को म्रदा स्वास्त काट भी दिया जाएगा बतारें कि 15 जून तक परिक्षन के लिए नमूना इकटा करने का काम भी पूरा किया जाएगा सभी ब्लॉकों में क्रशी विभाग की ओर से चुने गए किसान की म्रदा की जाँच पूरी तरीके से निशुल्क होगी जबकि दूसरे किसान जो अपने खेत की मिट्टी की जाँच कराना चाते हैं इसके लिए उन्हें निरधारित शुल्क देना होगा जीवाश्म कार्बन प्रतिशत, फोस्फूरस और पोटाश की जाँच के लिए 29 रुपए जबकि सल्फर के लिए 30 और सूश्क्म पोशक तत्व में जिंक, तामा, मैंगनीज और बुरान की जाँच के लिए 43 रुपए का शुल्क किसानों के लिए निरधारित किया गया है जाँख्या में अपनी मिट्टी की जाँच कराएं और मिट्टी को स्वस्त करने की दिशा में आगे बढ़ें तो आज की पोटकास्ट में इतना ही ऐसी ही अच्छी और काम की खबरों के लिए सुनते रहिए हमारा ये खास पोटकास्ट गुड की डली